कैमूर में इन दिनों चोरी हत्या जैसे अपराध की घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही है। आए दिन कहीं न कहीं आरोपियों द्वारा चोरी हत्या जैसी अपराध ही घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है। ताजा मामला मोहनिया का है, जहां एक आरोपी ने रुपए की फिरोती नहीं मिलने पर, आठ साल के बच्चे को अपरहन करने के बाद पहले जहर खिलाया, फिर उसके बाद कपड़े से गला दबा कर हत्या कर दी. बताया जा रहा है कि बच्चे के माता-पिता से पैसे एंटने के लिए आपसी जलन में बच्चे को अपरहन कर इस जगन ने हत्या की घटना को अंजाम दिया गया. घटना के संबंध में मोहनिया DSP फैज एहमद खान बताते हैं कि एक बच्चे की हत्या करने की सूचना मिली जिसको पुलिस की एक तीम बनाकर एक आरोपी को गिरफतार किया गया, जहां आरोपी ने अपना जुर्म कुबूल कर लिया है. आरोपी ने बताया कि परिवार से इर्शा को लेकर उसने टौफी देने के बहाने बच्चे को बुलाया और अपरहन कर लिया. पुलिस ने आरोपी के पास से एक मोबाइल और मितक बच्चे की चपल को बरामत किया है. इसने अपना अपरास स्विकार करते हुए यह बात बताया है कि उसने बच्चे का बच्चे का आरोपी को अपने खबीच में लेने के बाद जाहिला पुलाया और उसकी गलाद अबागर उसकी हत्या कर दी गई. और इसमें तुरत बच्चे को उठाने के बाद प्रशाओं हEr प्रीवार वालों के साहथ ही ने लेगत गटना के संबंध में मोहनिया DSP फैज एहमद खान बताते हैं कि एक बच्चे की हत्या करने की सूचना मिली जिसके लिए पुलिस की एक टीम बना कर आरोपी को गिरफतार किया गया आरोपी ने पूश्टाच के करम में अपना जुर्म कबूल करते हुए बताया है कि पैसे तथा परिवार से इर्शा को लेकर मैंने टौफी खिलाने के बाहरे बच्चे का अपरण किया और उसकी अहत्या कर दी वहीं पुलिस ने बच्चे के शव को बरामत कर परिवार को अंतिम संसकार करने के लिए सौप दिया है जबकि गिरफ़तार आरोपी को जेल भीचा जा रहा है कैमूर से अजीत की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद